एक अघोषित युद्ध का आगाज बस होने ही वाला था। उस समय कैप्टन नोंग्रुम नियंत्रण रेखा के पास सियाचिन सीमा पर तैनात थे। वहाँ उनकी सेना की टुकड़ी बहुत ध्यान से सीमा की निगरानी कर रही थी। जैसे ही युद्ध शुरू हुआ, उनकी टुकड़ी को कारगिल मोर्चा संभालने का आदेश मिला। आदेश आया कि नोनरम में मोर्चाबंदी की जाए। उनके साथ सियाचिन ग्लेशियर का अनुभव था। कैप्टन और उनकी टुकड़ी पाक घुसपैठियों और सैनिकों से लोहा लेने को तैयार बर्फीली चोटियों पर चढ़ते जा रहे थे। इस बारहवीं जम्मू कश्मीर लाइट इन्फेंट्री के जाबाज ने पाकिस्तानी घुसपैठियों और देश के दुश्मनों को धूल चटा दी थी। रास्ते बहुत ही दुर्गम और हवा एकदम बर्फीली, पर वह आगे बढ़ते गए। कैप्टन ने अपने साथियों का खूब हौसला बढ़ाया और वह सब बहुत ही दिलेरी से लड़े। कैप्टन ने एक एक को चुन चुन कर मारा, लेकिन एक जुलाई को वह दुश्मन की गोलियों का शिकार हो गए। अपनी शहादत से पाँच दिन पहले ही उन्होंने अपने पिता को खत लिखा था, जिसमें जल्दी घर लौटने और पापा से चिंता ना करने का वादा भी किया था। लेकिन ईश्वर को शायद कुछ और ही मंजूर था। उनका यह वादा अधूरा रह गया। वह मोर्चे से घर तो लौटे, पर शहीदी का बाना धारण कर और तिरंगे में लिपट कर। एक जुलाई को शहीद हुए कैप्टन नोंग्रुम का आठ जुलाई को पूरे सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। कैप्टन नोंग्रुम मेघालय राज्य से ऑपरेशन विजय में होने वाले अकेले जाबाज शहीद थे। उन्होंने युद्ध भूमि में अपनी सूझबूझ और रणनीति का परिचय देते हुए दुश्मन को तो चकमा दिया ही और साथ ही साथ अपने साथियों के मन में देशभक्ति की अलख जलाए रखी। कैप्टन नोंग्रुम, जिनका जन्म मेघालय के पूर्वी खासी हिल्स जिले के गांव लमडेमथिंग में श्री किशिंग पीटर के यहाँ हुआ था, वे बचपन से ही बहुत प्रतिभाशाली थे। उनमें देशभक्ति का जज्बा तो जैसे कूट कूट कर भरा था। वे बचपन से ही सेना में जाने के इच्छुक थे। उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने थल सेना में कमीशन प्राप्त किया और बारहवीं जम्मू कश्मीर लाइट इन्फेंट्री में शामिल हुए थे। इनकी टुकड़ी सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात थी। वहीं से इन्हें युद्ध छिड़ने पर कारगिल भेजा गया था, जहां पाक घुसपैठियों से जूझते हुए कैप्टन ने शहादत का इतिहास रचा। वह बहुत दिलेरी से लड़े और दुश्मनों को जमकर रौंदा।